जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में फिर से स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है राजेंद्र, आप देख रहे हैं PRK unboxing YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि दोस्तों अगर आप 2.5 घंटे की मूवी देखते हैं दोस्तों, 5 मिनट का सॉन्ग सुनते हैं तो दोस्तों ये आपको एक बार में ही कंप्लीट याद हो जाता है। अगर आपको कंप्लीट याद नहीं होता तो कोई बात नहीं दोस्तों, आधा तो याद हो जाता है ना। और मगर दोस्तों इस तरफ एक तरफ इधर देख रहे हैं दोस्तों, अगर आपने 2 लाइन्स मतलब पढ़ी है दोस्तों, छोटी छोटी शॉर्ट लाइन पढ़ी है, मगर दोस्तों 2 लाइन की बात तो छोड़ो, एक लाइन का आधा भी आप भूल जाते हो। तो दोस्तों इसके पीछे क्या कारण है आपको सारी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आपको आज ऐसा नहीं लग रहा है कि मेरे बाल कुछ उखड़े उखड़े हैं? दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैंने इस पे दाना डाला फिर आके बोला कि भैया कबूतर आ इसको चुप के चला जा। दोस्तों ये सब तो दोस्तों बात हो गई। तो दोस्तों हम आगे बात करते हैं वीडियो के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि आपने 2.5 घंटे की मूवीज देखी है और दोस्तों 5 मिनट का सॉन्ग सुना है, तो दोस्तों इन दोनों में डिफरेंस क्या है? दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, मूवी चाहे आप थिएटर में मतलब कि थिएटर्स में देखो, चाहे अपने मोबाइल्स में देखो, चाहे आप टीवी पे देखो, दोस्तों ये चीज़ हो गई देखने की। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कैसे आपको ये याद रहता है। दोस्तों आप जब मूवीज़ देखते हो ना तो कोई भी आपके बाहर की वॉल्यूम सुनाई नहीं देती, सिर्फ आप उस मतलब डिस्प्ले पे ही आप फोकस करते हो और दोस्तों आपका ध्यान भी उस डिस्प्ले के ऊपर ही फोकस करता है और आपका माइंड बाहर नहीं घूम पाता है। इसीलिए दोस्तों आपको 2.5 घंटे की मूवी याद रहती है। और दोस्तों आप अगर कोई आपसे पूछ ले ना भैया उस मूवी का क्या नाम था और दोस्तों उसकी स्टोरी क्या थी, तो आप बोलोगे भैया एक बैठ मैं तुझे सुनाता हूँ उस मूवी की स्टोरी क्या है, देखने लायक है कि नहीं है, मैं पूरी तेरे को बता देता हूँ, शुरुआत से लेके दोस्त एंड तक तेरे को बता दूंगा उस मूवी में क्या था और तुझे देखनी चाहिए कि नहीं। एक पूरा आप दोस्तों उसका चाहो ना तो काला चिट्ठा निकाल के उसको बंदे को दे सकते हो। दोस्तों ये होता है हमें मतलब कि मूवीज के बारे में। अगर सॉन्ग की बात करें दोस्तों तो सॉन्ग भी ऐसा ही है, आप हेडफोन लगा के सुन रहे हो या दोस्तों एयरफोन लगा के सुन रहे हो या मोबाइल में सीधा ऐसे झांक रहे होगे, झांको चाहे जो भी करो दोस्तों, ये भी एक तरह को हमको मतलब कि आकर्षित करता है। बाहर का मुझे मतलब कि बाहर कुछ भी होता है उससे फर्क नहीं पड़ता है, हमारा ध्यान बाहर नहीं जाता है, इसलिए हमको ये भी मतलब कि सॉन्ग वगैरह भी हमें याद रहते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों पढ़ाई की तरफ से कि दो लाइन की बात कर रहा हूँ दोस्तों कि हमें याद क्यों नहीं रहती।
दो लाइंस की बात छोड़ दो, अगर शॉर्ट में भी आप देखना चाहो दो लाइंस के बारे में ना दोस्तों, तो दो लाइंस की वजह से मतलब कि दो लाइंस के में जो अगर एक लाइंस का भी आपने मतलब दो लाइन परफेक्ट याद भी किया है ना, तो पढ़ते पढ़ते एक लाइंस का भी आधा आप भूल जाओगे। तो दोस्तों इसके पीछे क्या कारण है? दोस्तों मैंने जैसे बता दिया मतलब कि आपको टीवी का देखा क्यों याद रहता है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ मतलब कि किताब के अंदर जो आप दो लाइन्स याद किए हैं ना, वो कि हम क्यों भूल जाते हैं। तो दोस्तों इसमें ये कारण होता है, टीवी हमको मतलब कि जो है ना डिस्प्ले टीवी की, थिएटर की, मोबाइल की, वो हमको अपनी ओर आकर्षित करती है, मगर जो किताब के अंदर लिखा होता है ना दोस्तों, उसमें हमें खुद फोकस करना पड़ता है बहुत हिसाब से। दोस्तों जब आप उस पर फोकस करो ना तो दोस्तों उसका उस समय आपका माइंड बाहर नहीं जाना चाहिए। कभी कभी आपने सुना होगा कि भाई मुझे डिस्टर्ब मत कर, मैं पढ़ाई कर रहा हूँ। अगर दोस्तों हल्की भी आवाज़ आई ना तो दोस्तों आपका माइंड तुरंत उधर जाएगा, इधर से जो आपने याद किया ना तुरंत आप भूल जाओगे दोस्तों। 99% लोगों के साथ ऐसा ही होता है। और टीवी में जो कि है मतलब कि वॉल्यूम होती है, वॉल्यूम की वजह से आप बाहर की आवाज़ को आकर्षित नहीं कर पाते हो, मतलब आपका दिमाग उसे नहीं एक्टिवेट कर पाता है। और आप किताब बहुत शांति से पढ़ते हो, क्योंकि बाहर की आवाज़ अगर आपको आएगी तो किताब में का फोकस मतलब किताब के ऊपर आप फोकस नहीं कर पाओगे, दो लाइन की जगह एक भी लाइन आपको याद नहीं हो पाएंगी। तो दोस्तों यही चीज होती है मतलब कि दोनों में अंतर। टीवी आप देखते हो तो उसमें आवाज होती है तो दोस्तों आपके अंदर अच्छी तरह से बैठ जाता है, उसे आप देखते हो। अगर दोस्तों और इसमें क्या होता है किताब के बारे में, किताब आपको बहुत मतलब कि शांत जगह में पढ़नी होगी तभी आपको याद हो पाएगी। अगर दोस्तों इसको आप टीवी जैसे कि आप टीवी पर फोकस करते हो ना, उसी तरह से किताब पर फोकस करोगे ना तो 100% दोस्तों आप लाइंस कभी भूलोगे नहीं। अगर आप पढ़ना चाहते हो ना तो उसको दोस्तों उस लाइंस को आप किसी मूवी की तरह सोचो तो आप सक्सेस हो पाओगे। दोस्तों यही अंतर है इन दोनों में। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, वीडियो शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।